हर हर महादेव आज मैं स्विटिक शिबलिंग के समक्ष आप सभी से जीवन की वो समस्याओं के बारे में बात कर रहे हैं जहां आकर हम सब रुप जाते हैं बहुत क्रोध आता है, सम्मंद विगड रहे हैं आर्थिक परिशानिया एक के बाद एक हमारे सामने है और इसके साथी स्वास्त एक बहुत बड़ा परिशानी बनके बार-बार सामने आ जाता है ऐसे में क्या करें ऐसा जिससे की हम चीजों को अपने जीवन में और ठीक कर पाएं और बहतर कर पाएं तो ये सावन का महीना आपके लिए हो सकता है बहुत खास बहुत ही अपनी आध्यात्मिकता से चीजों को बदलने वाला तो इस पूरे सावन के महा में जब हम रुद्रा अभिशेक करते हैं भगवान शिव को दूद, दही, पंचामरत से पूरा अभिशेक कराते हैं घी, शहद और उनकी प्रियर चीजें जैसे भस और तरह-तरह के सुगंदित, फूल, इत्र इन सभी चीजों से जब भगवान शिव का अभिशेक होता है तो इस पूरे महा में आप ये प्रक्रिया पूरे महा कर सकते हैं स्पेसिफिक आप चार सोंवार को कर सकते हैं या महीने में किसी एक दिन आप अभिशेक करवा सकते हैं इस अविशेक की पूरी प्रक्रिया हम हरीधाम इंदोर से कर रहे हैं और यहाँ एस्ट्रोफू भी आपके लिए निरंतर तयार है इन सारी चीज़ों को लाइव आपको दिखाने के लिए और आप सभी को समलित करने के लिए ताकि आप भी अपने भागे के नए द्वार खोल सके यह सावन आपकी परिशानियों का आखरी सावन हो और इसके बाद जीवन आपका बहुत ही सही तरीके से जैसा आप चाहते हैं आपकी मनोकामना एपूर होती रहे और आपके सम्मंद मस्बूत हो स्वास्त अच्छा रहे और सफलता के सौपान आप चड़ते जाएं बस इसी मनोकामना के साथ भगवान शिव को प्रणाम करते हुए आप सभी को इस सावन के रुद्रा अभिशेक में सम्मलित होने का नियोता देती हूँ आईए और शामिलोए इस अभिशेक को हम ओनलाइन आप सभी के लिए प्रसारित करेंगे आप दुनिया के किसी भी कौने में है वहां से इस स्पिटिक शिवलिंग पर होने वाले इस अभिशेक के खास महत्व को समझाने के लिए सिर्फ एक बात दाऊंगी ये स्वयम सिद्ध शिव है ये महादेव अपने आप में सिद्ध है और इसी लिए आपकी हर बनुकामना फून करने की शक्ती रखते हैं आए समलित होईए और इस पूरे अभिशेक का लाब लीजे धन्यवाद हर हर महादेव